ओम शांति। पहली अक्टूबर, आज बाप दादा फिर से हमें नशा चढ़ा रहे हैं, स्मृति दिला रहे हैं। तुम इस रूहानी कॉलेज में बैठे हो जहां तुम्हें पढ़ाने के लिए स्वयं भगवान आ गए हैं। तुम्हें इस पढ़ाई से डबल सिर ताज बना रहे हैं। एक ताज होगा प्योरिटी का, दूसरा ताज होगा सोने हीरो से जड़ा हुआ। सोने का ताज, हीरे चमकते होंगे। बाबा तुम्हें ऐसा डबल सिर ताज बनाते हैं, तुम्हारे सिर पे लाइट आ जाएगी, लेकिन वो लाइट दिखाई नहीं देगी। बाबा जरा एक्सप्लेन कर रहे हैं सभी के लिए। ऐसे नहीं तुम गद्दी पर बैठेंगे तो तुमसे लाइट फैलती हुई दिखाई देगी, नहीं, वो गुप्त है, प्योरिटी की निशानी है। जो पवित्र हैं उन्हें वो लाइट दिखाई जाती है, जो अपवित्र हैं उन्हें वो लाइट नहीं दे सकते। तुम भी अपुरुषार्थी हो, तुमको भी पवित्रता की लाइट नहीं दे सकते, तुम अभी पवित्र बन रहे हो। तो बाबा आज ये पवित्रता के ताज पर बार बार हमें याद दिला रहे हैं। द्वापर आया तो तुम्हारा पवित्रता का ताज खो गया, तुम पुजारी राजा बन गए और जो पूज्य थे डबल ताजधारी उनकी पूजा करने लगे, यानी अपनी ही पूजा करने लगे। तो तुम्हें बहुत नशा होना चाहिए, स्वयं भगवान हमें पढ़ाने आ गया है और डबल सिर ताज लक्ष्मी नारायण बना रहा है। तुम प्रदर्शनियों में लक्ष्मी नारायण के चित्र से ही प्रारंभ करो। उन दिनों प्रदर्शनियां होती थी, कभी पहले शिव बाबा का चित्र होता था, उस पर समझाते थे। फिर बाबा ने कहा लक्ष्मी नारायण का रखो, सबको बताओ ये तुम्हारा एम ऑब्जेक्ट है। भारत में इनका राज था, किसने राज दिया ये किसी को पता नहीं। तुम्हें ये बताना है भगवान भारत में ही अवतरित होते हैं, भारतवासियों को ही डबल सिर ताज बनाते हैं। भारत ही उनकी जन्मभूमि और कर्म भूमि है, भारत ही सबसे महान तीर्थ है, पवित्र भूमि है ये। लेकिन किसी को भी ये नहीं पता इनका राज था तो कहाँ चला गया, किसने इनसे लड़ाई की, किसने इनको हराया। बाबा कह रहे हैं हार और जीत की बात नहीं है, किसी ने इनसे युद्ध नहीं किया। माया से हार गए तो स्वर्ग की राजाई चली गई।
सब नरक में आ गए, पतित दुनिया में आ गए, पुजारी बन गए। वो सब हीरे सोना अथाह धन संपदा सब चली गई। तो तुम्हें बहुत नशा होना चाहिए। हमें स्वयं भगवान पढ़ा रहे हैं। पढ़ाई का एम ऑब्जेक्ट होता है, लक्ष्य होता है। तुम्हारा लक्ष्य नर से नारायण बनना, नारी से श्री लक्ष्मी बनना है। प्रजा बनना कोई एम ऑब्जेक्ट नहीं होता, प्रजा तो आप ही बन जाती है। तुम्हें बहुत नशा होना चाहिए। मुझे डबल सिरताज बनना है। तुम जमीन पर बैठते हो, साधारण कपड़े पहनते हो। बाबा गरीब निवाज है, मैं भी साधारण तन में ही आता हूँ, गुप्त रूप से आता हूँ। इन्हें आकर कहता हूँ, तुम अपने जन्मों को नहीं जानते, मैं जानता हूँ, मैं तुम्हें सारे राज बताता हूँ। इनको भी इनके जन्मों का ज्ञान देता हूँ। भले ये जवाहरी था, लेकिन अब साधारण है। मैं इनके तन में आता हूँ, मैं भी साधारण, तो मेरे पास बच्चे भी साधारण ही आते हैं, गरीब आते हैं। मैं गरीबों को पढ़ाता हूँ। नीचे बैठना होता है, साहूकार तो आते नहीं, कभी आते हैं तो देखते हैं यहाँ तो सब गरीब बैठे हैं, तो उनको लज्जा आती है। बाबा कहते हैं नहीं बच्चे, मैं तो आत्माओं को पढ़ाता हूँ, तुम सब तो आत्माएं हो। गरीब बच्चे साधारण कपड़े पहनते हैं। बाबा कह रहे हैं ये शरीर ही तुम्हारा वस्त्र है, तुम कैसे भी वस्त्र पहनो, हल्के पहनो, साधारण पहनो, अच्छे पहनने की बात यहाँ नहीं है। अब तो आत्मा और शरीर दोनों ही पतित हो गए, दोनों ही काले हो गए हैं, इसलिए शायद लोग काले कपड़े ज्यादा पसंद करने लगे। बाबा तो कहता था सफेद पहनो, भले ही बहुत कम दाम के पहनो, साधारण पहनो, और वो भी नहीं पहन सकते तो जो चाहे पहनो, मैं तो तुम आत्माओं को पढ़ाने आ गया हूँ। कपड़ों आदि का यहाँ कोई बंधन नहीं है। मुझे तो आत्माओं को गोरा बनाना है, पावन बनाना है, ताकि ये भारत फिर से स्वर्ग बन जाए, तुम फिर से मनुष्य देवता बन जाओ। मैं अपने को राजा ही नहीं दिलाता हूँ, मैं कोई खुद लक्ष्मी नारायण बन नहीं बनता हूँ, तुम्हें बनाने आया हूँ, मैं इन सब से परे हूँ। फिर बाबा कह रहे एक बहुत सुंदर और धारणा के लिए अति उत्तम बात, तुम्हारा कुल सबसे ऊंचा है। दुनिया में भी ऊंचे कुल वाले रॉयल्टी से रहते हैं।
देखो बाबा उदाहरण दिया, कोई छोटी जाति का व्यक्ति एमपी बन जाता है, मिनिस्टर बन जाता है, रॉयल्टी आ जाती है, कपड़े वैसे ही पहनते हैं। अब तुम सब शूद्र थे, तुम ब्राह्मण बन गए हो, तुम्हारा कुल सर्वोच्च हो गया है। मैं इस ब्रह्मा के द्वारा तुम ब्राह्मणों को रचा है और तुम्हारे द्वारा भारत को स्वर्ग बना रहा हूं, तो तुम्हारे अंदर भी बहुत रॉयल्टी हो जानी चाहिए। अब तुम शूद्र नहीं, तुम गरीब नहीं, तुम किसी जाति के नहीं, तुम ब्राह्मण कुल के हो। बाबा के पास मुस्लिम्स भी आते हैं, सिख भी आते हैं, क्रिश्चियंस भी आते हैं। यहाँ गुजराती हिंदू मुस्लिम की बात नहीं है, यहाँ तो सब रूहें हैं। मैं तो रूहों को पढ़ा रहा हूँ। तो तुम उच्च कुल के हो, तुम्हें आसुरी गंदी आदतें नहीं रखनी है। यह है आज की मुख्य शिक्षा। तुम्हें ये आसुरी विकार छोड़ देने हैं, तुम्हें बहुत रॉयल हो जाना है। तुम मनुष्य देवता बन रहे हो, खान पान भी तुम्हारा बहुत रॉयल, बहुत सात्विक हो जाना है। तुम सर्वश्रेष्ठ कुल के हो। तो आज हमारा ये नशा रहेगा। वरदान है अपनी दृष्टि और वृत्ति के परिवर्तन के द्वारा विश्व को बदलने वाले विश्व परिवर्तक भव, साक्षात्कार मूर्त भव। हम अपनी वृत्ति को पावन बनाए। दैहिक वृत्ति थी, विकारी वृत्ति थी, अब इसको पवित्र वृत्ति में बदलें तो हमारी दृष्टि भी दिव्य बन जाएगी। जब हमारी दृष्टि आत्मा पर जाती है तो वो दिव्य बनती जाती है। इससे सृष्टि का परिवर्तन होगा। तुम्हारे वाइब्रेशन सृष्टि का परिवर्तन करेंगे। तुम्हारे नयन देखने वालों को जादू की डिब्बी नजर आएंगे। तुम्हारे नयनों में देखने से लोगों को भिन्न भिन्न तरह के साक्षात्कार होंगे। तो जब तुम दृष्टि वृत्ति को पवित्र बना देंगे, साक्षात्कार मूर्त बनेंगे, तब विश्व का परिवर्तन होगा। स्लोगन है सेवा के उमंग उत्साह के साथ बेहद की वृत्ति रखने से ही संपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। तो आज का हमारा अभ्यास होगा, मैं पवित्रता का फरिश्ता हूं, लाइट का ताज है सिर पर, मैं ब्राह्मण उच्च कुल का ब्राह्मण, सो मुझे ऐसा फरिश्ता बनना है। अपने लेफ्ट साइड में फरिश्ता स्वरूप देखेंगे, लाइट का ताजधारी, अंग अंग से लाइट फैल रही है, प्योरिटी की लाइट। राइट साइड में देखेंगे अपना देव स्वरूप, हीरे रतन जड़ित ताज पहना हुआ। तो मैं ब्राह्मण से ये फरिश्ता बनूंगा, फरिश्ते से देवता बनूंगा, ऐसा डबल सिर ताजधारी विश्व महाराजन मुझे बनना है। तो ये अभ्यास करेंगे और साथ में ये नशा रखेंगे। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.